नमस्कार, Nagpur Hulchul में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर। पाराशर ब्राह्मण युवा मंच Nagpur द्वारा 10वीं और 12वीं कक्षा के छात्रों के लिए 2021 सत्कार समारोह हाल ही में आयोजित किया गया। पदाधिकारी हेमंत मितकर के कार्यालय नीलकंठ नगर हुड़केश्वर Nagpur में यह कार्यक्रम हुआ। कार्यक्रम में मुख्य वक्ता डॉक्टर नितिन विघ्ने उपस्थित थे। उन्होंने कहा कि कड़ी मेहनत का कोई विकल्प नहीं है और छात्रों को लगनशील, धैर्यवान और व्यवहारिक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। विशिष्ट अतिथि के रूप में केशव भास्करे ने कहा कि विद्यार्थी लगातार पढ़ने की आदत डाले और अपने अनुभवों के माध्यम से आगे बढ़ते रहे। कार्यक्रम के अध्यक्ष प्रदीप डोलास ने छात्रों के उज्जवल भविष्य की कामना की। गजानन माहुलकर ने कार्यक्रम का शुभारंभ दिया, जबकि पूजा अवधूत और अभिषेक पाठक ने आभार माना। कार्यक्रम का समापन किरण लांबे और आर्या अवधूत ने किया। कार्यक्रम की सफलता के लिए सभी पदाधिकारियों, कार्यकारिणी सदस्यों, महिला सदस्यों, वरिष्ठ नागरिकों एवं समाज के सभी सदस्यों का अमूल्य सहयोग प्राप्त हुआ। पूर्वी Nagpur में विधायक कृष्णा खोपड़े के मार्गदर्शन में भाजपा ने ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण को लेकर राज्य सरकार के खिलाफ जन आंदोलन शुरू किया है, जिसकी शुरुआत लालगंज झाड़े चौक से हुई। इस समय भाजपा युवा मोर्चा ने महाविकास आघाड़ी के नेताओं की प्रतिमाएं जलाई और तीन दलीय सरकार का सार्वजनिक रूप से विरोध किया। प्रदेश उपाध्यक्ष संजय भेंडे ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण को खत्म करने की सरकार की मंशा नहीं थी। कोर्ट ने राज्य सरकार को ओबीसी को अनुदान देने का निर्देश दिया। उन्होंने आरक्षण बनाए रखने के लिए एक आयोग गठित करने के निर्देश दिया। हालांकि ये सच है कि सरकार ने आयोग की स्थापना की, लेकिन आयोग सटीक तरीके से काम नहीं कर सका क्योंकि आवश्यक मनुष्य बल और धन राज्य सरकार द्वारा उपलब्ध नहीं कराया गया। उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली इस तिकड़ी सरकार ने ओबीसी समुदाय को राजनीतिक शिकार बनाया है। वोट के लिए यह सरकार गलत नीतियां अपना रही है। नरेंद्र बोरकर ने राज्य मंत्री छगन भुजबल और विजय वडेट्टीवार की आलोचना की और कहा कि उन्हें तुरंत इस्तीफा देकर आंदोलन में शामिल होना चाहिए। भाजपा के प्रदेश सचिव एवं पार्षद एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम के नेतृत्व में एक प्रतिनिधिमंडल ने Nagpur सुधार प्रन्यास के अध्यक्ष मनोज कुमार सूर्यवंशी को ज्ञापन सौंपा। प्रतिनिधिमंडल में वार्ड 26 के सुरेश बारई, विजय नांदेकर, भरत कावले, महिपाल गायगवली, गुनीराम उके आदि उपस्थित थे। बैठक के दौरान Nagpur सुधार प्रन्यास के सभापति के साथ विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की गई। इस दौरान महाप्रबंधक निशिकांत सुके उपस्थित थे। वार्ड 26 के मौजा वाठोड़ा क्षेत्र में Nagpur सुधार प्रन्यास के लेआउट में सीवरेज लाइन सड़क पर छोड़े जाने से यहां के नागरिकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम ने इस स्थान पर एसटीपी प्लांट स्थापित करने का सुझाव दिया।
इस स्थान पर एक छोटा एसटीपी प्लांट स्थापित करने के लिए आवश्यक धनराशि के लिए नागपुर सुधार प्रन्यास वक्ताओं ने तत्काल स्वीकृति प्रदान की। सभापति ने ये भी आश्वासन दिया कि इसके लिए आवश्यक पूरी धनराशि नागपुर सुधार प्रन्यास के माध्यम से प्रदान की जाएगी। इसके अलावा नागपुर सुधार प्रन्यास सभापति ने संबंधित अधिकारियों को 100 करोड़ रुपए की राशि से नागपुर शहर में नागपुर सुधार प्रन्यास द्वारा संचालित सभी सड़कों का निर्माण करने के भी निर्देश दिए। Vidharbh राज्य आंदोलन समिति ने हाल ही में स्वतंत्र Vidharbh राज्य के गठन, पेट्रोल, डीजल, गैस की कीमतों को घटाने, राज्य सरकार द्वारा कोरोना महामारी के दौरान बिजली बिल का भुगतान करने और शहरवासियों में जागरूकता पैदा करने के लिए साइकिल यात्रा का आयोजन किया। यह जुलूस बुधवार सुबह साढ़े ग्यारह बजे Vidharbh चंडिका देवी शहीद चौक Nagpur से शुरू हुआ। साइकिल यात्रा का उद्घाटन विदर्भवादी नेता राम नेवले ने हरी झंडी दिखाकर किया। उनके साथ महिला अघाड़ी के प्रदेश अध्यक्षा रंजना मामर्डे की उपस्थिति में और युवा अघाड़ी के प्रदेश अध्यक्ष मुकेश मासुरकर के नेतृत्व में किया। ये यात्रा गांधी पुतला, बड़कस चौक, इतवारी, कोतवाली थाना, महल, तिलक पुतला, कॉटन मार्केट, वेराइटी चौक, पंचशील चौक, लोकमत चौक आदि इलाकों से गुजरते हुए दीक्षाभूमि में दोपहर दो बज के तीस मिनट पर तमाम सहभागियों के पहुंचने पर संपन्न हुई। यात्रा के दौरान हर चौराहे पर रुक रुक कर आंदोलनकारियों ने नारेबाजी की। Vidharbh पर अन्याय जारी है, अब विद्रोह की बारी है, ये आज़ादी झूठी है, Vidharbh की जनता भूखी है, चले जाओ चले जाओ, भाजपा सरकार चले जाओ आदि नारे लगाते हुए आंदोलनकारियों ने Vidharbh के मुद्दों पर जनता का ध्यान आकर्षित करने का प्रयास किया। डेंगू महामारी की रोकथाम योजना के अंतर्गत Nagpur महानगर पालिका द्वारा जोनल स्तर पर सर्वेक्षण कार्य किया जा रहा है। बुधवार को शहर में आठ हजार चार सौ चौरासी घरों का सर्वेक्षण किया गया। इनमें से 303 घरों में डेंगू का लार्वा पाया गया। इसके अलावा बुखार के लक्षणों वाले तिरानवे मरीज पाए गए। 127 मरीजों के खून के नमूने लिए गए और 5 नागरिकों का खून और स्वैब नमूने लिए गए। सर्वेक्षण के दौरान चार सौ सड़सठ घरों में कूलर्स का निरीक्षण किया गया। इनमें से 44 कूलर में डेंगू का लार्वा भी पाया गया। मनपा टीमों द्वारा 80 कूलर्स खाली किए गए। 180 कूलर में 1% टेमीफॉस सॉल्यूशन और 186 कूलर में 2% डिफ्लूबेंज्यूरम टैबलेट डाले गए। Vidharbh एक खनिज और प्राकृतिक संसाधनों से समृद्ध क्षेत्र है। यहाँ की स्थानीय स्थिति के साथ साथ गढ़चिरौली और मेलघाट जैसे सुदूर क्षेत्रों की समस्याओं का समाधान विश्वेश्वरैया राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान वीएनआईटी द्वारा किया जा रहा है। केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने वीएनआईटी के दीक्षांत समारोह के अवसर पर इसी तरह की पहल करने का आह्वान किया। राष्ट्रीय अभियंता दिवस पर Nagpur में वीएनआईटी का 19वां दीक्षांत समारोह ऑनलाइन माध्यम से आयोजित किया गया। इस अवसर पर वीएनआईटी के व्यवस्थापक और board of director professor Padole, वैज्ञानिक और औद्योगिक संशोधन परिषद सीएसआईआर।
के महाव्यवस्थापक डॉक्टर शेखर मांडे उपस्थित थे। गडकरी ने कहा कि इंजीनियरिंग छात्रों को सरकारी संस्थानों के निर्माण के दौरान तैयार की गई विस्तृत परियोजना रिपोर्ट की जांच करनी चाहिए और सरकार को ऐसे सुझाव देना चाहिए जिससे इन इमारतों के निर्माण में मदद मिले और छात्रों के पेशेवर ज्ञान में भी बढ़ोतरी हो। हमारा मंत्रालय सड़क निर्माण में डीपीआर सत्यापन, अपशिष्ट प्लास्टिक का उपयोग कर सड़क सुरक्षा, जूट, फ्लाई ऐश और अन्य प्रकल्पों में इंजीनियरिंग छात्रों को शामिल कर रहा है। हमें सर्वोत्तम तकनीकों का उपयोग कर टिकाऊ और अच्छी गुणवत्ता वाले प्रकल्प बनाने चाहिए। मेहनत करने की चाह रखने वालों के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। यदि आप एक लक्ष्य निर्धारित करते हैं और उसे प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं तो आप एक दिन जरूर सफल होंगे। प्राप्त सफलता को बनाए रखने के लिए कड़ी मेहनत करते हुए अपनी उपलब्धियों की निरंतरता बनाए रखने की भी आवश्यकता होती है। महापौर दयाशंकर तिवारी ने Nagpur की अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाज अल्फिया पठान की तारीफ करते हुए कहा कि अल्फिया पठान ने अपनी कड़ी मेहनत से एक नया आदर्श स्थापित किया है। जेसीआई Nagpur रॉयल ने Nagpur महानगर पालिका के सहयोग से बुधवार को महापौर दयाशंकर तिवारी के हाथों उत्कृष्ट युवा व्यक्ति का पुरस्कार अल्फिया पठान को प्रदान किया। इस अवसर पर महापौर तिवारी भाषण दे रहे थे। डॉक्टर पंजाबराव देशमुख स्मृति स्थायी समिति सभागृह में आयोजित एक छोटे से समारोह में वरिष्ठ पार्षद सुनील अग्रवाल, मनपा खेल अधिकारी पीयूष आंबुलकर, जेसीआई Nagpur रॉयल के अध्यक्ष नीरव रेगे, सचिव सलोनी दुबे, अल्फिया के पिता अकरम पठान आदि उपस्थित थे। Nagpur बॉक्सिंग एसोसिएशन के अध्यक्ष के तौर पर महापौर दयाशंकर तिवारी अक्सर शहर में जाने माने मुक्केबाजों के संपर्क में आते हैं, लेकिन अल्फिया उनमें से सबसे प्रतिभाशाली है। महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी का बुधवार सुबह साढ़े दस बजे Nagpur एयरपोर्ट पर आगमन हुआ। वे दो दिवसीय दौरे पर Nagpur में हैं और गुरुवार दोपहर को पुणे के लिए प्रस्थान करेंगे। उनके एयरपोर्ट पर पहुंचने के बाद Nagpur के महापौर दयाशंकर तिवारी, संभागीय आयुक्त प्राजक्ता लवंगारे वर्मा, पुलिस आयुक्त Amitesh Kumar, collector Vimla R, Nagpur range के विशेष पुलिस महानिरीक्षक डॉक्टर शेरिंज दोरजे, मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी, पुलिस अधीक्षक Nagpur ग्रामीण राकेश ओला ने उनका स्वागत किया। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी आज पुणे के लिए रवाना होंगे। कोतवाली पुलिस थाने की सीमा में जुनी शुक्रवारी परिसर में मंगलवार शाम जुनी शुक्रवारी निवासी गमछू उर्फ महेश नामदेव लांबट उनचास की आरोपियों ने हत्या कर दी थी। आरोपियों ने गमछू को घर के समीप ही घेर लिया। हॉकी स्टिक, पत्थर और चाकू से गंभीर चोटें पहुंचाकर उसे मौत के घाट उतार दिया। इस मामले में शामिल चार आरोपियों को बुधवार देर शाम पुलिस ने गिरफ्तार किया है, जबकि उनके अन्य साथियों की तलाश जारी है। मिली जानकारी के अनुसार रात आठ बज के पैंतालीस मिनट पर गमछू अपनी मोटरसाइकिल पर गजानन चौक के पास से जा रहा था।
घर से 100 मीटर की दूरी पर ही हमलावरों ने उसे घेर लिया। पहले तो डंडे और हॉकी से सिर पर वार किया। हालांकि गमचू ने आरोपियों का विरोध किया, लेकिन लगातार प्रहार होने से अपने आप को संभाल नहीं पाया। उसके जमीन पर गिरते ही हमलावरों ने सिर पर पत्थर से वार कर दिया और उसके गले को चाकू से काटकर अभियुक्त वहां से फरार हो गए। सीसीटीवी कैमरे में यह घटना कैद हुई, जिसके आधार पर पुलिस ने इस सनसनीखेज मामले में शामिल चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है और एक अन्य आरोपी की तलाश जारी है। मुंबई के साकीनाका में बलात्कार की हालिया दुखद घटना के मद्देनजर Nagpur शहर और जिले में कानून व्यवस्था की स्थिति की निगरानी की मांग को लेकर मनसे जनहित प्रकोष्ठ की ओर से अध्यक्ष सुनीता बोड़खे ने पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार से मुलाकात की। वहीं मंडल अध्यक्ष मंगला लांबट ने पुलिस अधीक्षक राकेश ओला को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में Nagpur शहर और जिले के नागरिकों को विशेषकर महिलाओं और नाबालिगों की सुरक्षा के लिए तत्काल कदम उठाने की मांग की गई है। चर्चा के दौरान जनहित प्रकोष्ठ के प्रदेश महासचिव महेश जोशी, जिला अध्यक्ष इकबाल रिजवी, नगर अध्यक्ष अरुण तिवारी, महिला सेना की जिला अध्यक्ष कल्पना चौहान, उपनगर अध्यक्ष विकास साखरे, विभागाध्यक्ष पंकज हटवार, दुर्गा शिवनकर, किरण नागराले और मीनल कौशिक मौजूद रही। राज्य सरकार ने सामूहिक आयोजनों पर प्रतिबंध लगा दिया है। घर बैठे दर्शकों के लिए ऑनलाइन समारोह का आयोजन किया। पर्युषण महापर्व 10 सितंबर से प्रारंभ हुआ है, 19 सितंबर तक चलेगा। इन हालातों में मानो घर घर मंदिर बन गया है, क्योंकि घरों में ही पूजा हो रही है। पुलक मंच परिवार महावीर गृह निर्माण सहकारी संस्था अमर स्वरूप फाउंडेशन द्वारा पर्युषण महापर्व पर विभिन्न कार्यक्रमों का ऑनलाइन आयोजन हुआ। कार्यक्रम में दीप प्रज्वलन समाज सेवी सूरज जैन पेंढारी, अविनाश शिवनकर इंदौर, लाडपुरा महिला मंडल की अध्यक्षा प्रीति पेंढारी, तुषार चंद्रकांत वेखंडे, पूनम वेखंडे, मनोज बंड, शरद मचाले, डॉक्टर रविंद्र भुसारी के हस्ते हुआ। मंगलाचरण श्रुति बंड, सुरमणि श्याम कुमार जैन ने किया। डॉक्टर रीचा राजकुमार जैन का साक्षात्कार प्रोफेसर आदेश बरिया ने और तुषार चंद्रकांत वेखंडे का साक्षात्कार डॉक्टर रविंद्र भुसारी ने लिया। मंगल उद्बोधन डॉक्टर अर्चना जैन, पंडित श्रुतेश सातपुते ने दिया। भजन सुनील आगरकर, डॉक्टर अंजुषा पांडवरकर, संपदा राजने ने प्रस्तुत किया। कवयित्री सम्मेलन में डॉक्टर प्रतिभा जोहरापुरकर, डॉक्टर नीति गरीबे, दीपाली आगरकर ने कविताएं प्रस्तुत की। कवयित्री सम्मेलन का सूत्र संचालन हर्षा वेखंडे ने किया। कार्यक्रम का संचालन प्रिया बंड ने किया। इस कार्यक्रम की संकल्पना डॉक्टर रविंद्र भुसारी और मनोज बंड ने की।
प्रमुख वैश्विक ई कॉमर्स से संघर्ष करने के लिए confederation of all India traders के आह्वान पर Vidharbh के तेरह लाख व्यापारियों की अग्रणी व शीर्ष संस्था नाग Vidharbh चैम्बर प्रांगण में अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया के नेतृत्व में व्यापारियों ने बुधवार को राष्ट्रव्यापी आंदोलन अभियान को समर्थन देते हुए भारत में विदेशी निवेश वाली ई कॉमर्स कंपनियों के द्वारा ई कॉमर्स व्यापार में चलाई जा रही कुप्रथाओं के विरोध में धरना प्रदर्शन किया। अध्यक्ष अश्विन मेहाड़िया ने कहा कि यह सबसे दुर्भाग्यपूर्ण है कि इतनी सारी स्थापित नीतियां, कानून और नियम और एक मजबूत प्रशासनिक व्यवस्था होने के बावजूद बड़ी ई कॉमर्स कंपनियां जो अभी भी संबंधित नियमों और कानूनों का उल्लंघन कर रही है, उनके खिलाफ कोई भी ठोस कार्रवाई नहीं की जा रही है। उन्होंने कहा कि यह देखना सबसे आश्चर्यजनक है, सर्वोच्च न्यायालय सहित विभिन्न न्यायालयों ने कुछ वैश्विक कंपनियों के व्यापार मॉड्यूल पर कुछ मजबूत एवं तीखी टिप्पणियां किए हैं, लेकिन फिर भी ई कॉमर्स कंपनियों के खिलाफ अभी तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। जबकि यदि कोई सामान्य व्यापारी गलत पाया जाता है या नियमों का उल्लंघन करते हुए पकड़ा जाता है तो प्रशासन उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर देती है। स्वतंत्रता संग्राम में कई लोगों को शहीद होना पड़ा था, कई पीढ़ियों को हार माननी पड़ी। आज की पीढ़ी को उस बलिदान को याद रखना चाहिए। ये कहते हुए पशुपालन, डेयरी विकास, खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने आज की युवा पीढ़ी से स्वतंत्रता की अमृत वर्षगांठ के अवसर पर जिम्मेदार नागरिक के रूप में अपने कर्तव्यों का पालन करने का संकल्प लेने की अपील की। वे हिंगना में केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के परिसर में आयोजित एक कार्यक्रम में भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर सीआरपीएफ के उप महानिरीक्षक प्रशांत जाम्बुलकर, कमांडेंट सुभाष चंद्रा, संतोष मिश्रा, कमांडेंट करुणा राय, जनसंपर्क अधिकारी प्रदीप द्विवेदी सहित अन्य वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। सीआरपीएफ ने कन्याकुमारी से राजघाट तक साइकिल रैली का आयोजन किया है। 22 अगस्त को कन्याकुमारी से साइकिल रैली शुरू हुई है। 30 साइकिल चालकों की रैली हैदराबाद से करीब 580 किलोमीटर की दूरी तय कर आज शाम Nagpur पहुंची। साइकिल रैली का स्वागत करते हुए केदार ने इसमें भाग लेने वाले चालकों की सराहना की। इस दौरान नेहरू युवा केंद्र की ओर से देशभक्ति गीत पर आधारित नृत्य प्रस्तुत किया गया। केंद्रीय विद्यालय के छात्रों ने भी नृत्य किया। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे Nagpur मंडल पर मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल द्वारा राजभाषा सप्ताह 2021 का उद्घाटन किया गया। उद्घाटन के अवसर पर मंडल रेल प्रबंधक द्वारा मां सरस्वती के तस्वीर पर माल्यार्पण किया गया एवं दीप प्रज्वलित कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया। साथ ही अपर मुख्य राजभाषा अधिकारी व अपर मंडल रेल प्रबंधक जीवी जगताप एवं अन्य अधिकारियों द्वारा भी श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया। Nagpur में covid 19 के बढ़ते हुए प्रभाव को मद्देनजर रखते हुए राजभाषा उद्घाटन समारोह 2021 के आयोजन के दौरान covid 19 के नियमों का बखूबी पालन किया गया तथा उक्त समारोह को बेहद सीमित एवं सादगीपूर्ण ढंग से मनाया गया। राजभाषा उद्घाटन समारोह 2021 के अवसर पर मंडल रेल प्रबंधक द्वारा उपस्थित अधिकारियों एवं कर्मचारियों को राजभाषा प्रतिज्ञा दिलवाया गया। उक्त राजभाषा प्रतिज्ञा के माध्यम से मंडल रेल प्रबंधक द्वारा अपने संबोधन में सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों को राजभाषा में सरकारी कामकाज करने के संवैधानिक दायित्व का एहसास कराया गया। सभी अधिकारी एवं कर्मचारी भी राजभाषा में काम करने के प्रति अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त किए। तत्पश्चात अपर मुख्य राजभाषा अधिकारी एवं अपर मंडल रेल प्रबंधक जीवी जगताप द्वारा रेल मंत्री के हिंदी दिवस संदेश का वाचन किया गया। आर्य विद्या सभा द्वारा संचालित दयानंद आर्य कन्या विद्यालय में हिंदी दिवस पर मिडिल स्कूल की अध्यापिकाओं द्वारा कवि सम्मेलन का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। विद्यालय की समस्त पर्यवेक्षिकाओं व मंडल स्कूल स्टाफ की मौजूदगी में प्राचार्य तेजिंदर वेणुगोपाल के निर्देशन व मार्गदर्शन में हिंदी भाषा के विकास व उत्थान को महत्व देने हेतु काव्य पठन करके भारत के हर घर में हिंदी भाषा जिंदा रहे और दुर्भाग्य से मातृभाषा और राजभाषा हिंदी का जो लोप हो रहा है उसे रोककर हर घर में हिंदी भाषा का सम्मान पहले जैसा बना रहे, हम सबका स्वाभिमान हिंदी दिलों में जिंदा रहे। इसी संकल्प को ध्यान में रखते हुए विभिन्न साहित्यकारों, कवियों और हिंदी भाषा प्रेमियों द्वारा रचित कविताओं का पठन करके हर्षोल्लास से हिंदी दिवस मनाया गया। मिडिल स्कूल की अध्यापिकाओं द्वारा मुंशी प्रेमचंद, हरिवंश राय बच्चन, भारतेंदु हरिश्चंद्र जैसे प्रसिद्ध राष्ट्र कवियों के द्वारा रचित हिंदी भाषा का महत्व दर्शाने वाली कविताओं का पठन किया गया, जिसमें वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए प्रत्येक विद्यार्थी को न केवल अंग्रेजी बल्कि हिंदी भाषा की वर्णमाला भी बहुत अच्छे से कंठस्थ हो, प्रथम भाषा के रूप में हिंदी भाषा को स्वीकार करने का आह्वान किया गया। शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष पश्चिम Nagpur के विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन पर शहर सचिव सुनील जाधव ने हत्तीरोग विभाग की इंचार्ज नासरे को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में बताया कि वार्ड सत्रह के अंतर्गत आने वाले इमामवाड़ा, जाट तरोड़ी, इंदिरा नगर आदि क्षेत्रों में डेंगू के प्रकोप से परिसर के नागरिकों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इंचार्ज नासरे ने आश्वासन दिया कि जल्द ही आपके परिसर में डेंगू को लेकर आयोजित किया जाएगा एवं जो अधिकारी दबाव में काम कर रहे हैं ऐसे अधिकारियों से चर्चा की जाएगी। उक्त अवसर पर प्रभाग अध्यक्ष नारायण मलिक, राहुल धूरिया, रोहित पसेरकर, कालू जाधव, विशाल तोमस्कर तथा युवा कार्यकर्ता रोहन गौतेल आदि उपस्थित थे। दिल्ली स्थित होटल ली मेरिडियन में ओमेगा फाउंडेशन दिल्ली द्वारा देश भर में विविध क्षेत्रों में उल्लेखनीय कार्यों के लिए ओमेगा अवार्ड 2021 से सम्मानित किया जाता है। Nagpur के युवा संचित दरेकर निदेशक लेक सर्विसेज का उद्योगपति श्याम जाजू सहित अनेक गणमान्य हस्तियों द्वारा भव्य समारोह में ओमेगा अवार्ड से सम्मान किया गया। संचित दरेकर ने टैक्स प्रणाली, अकाउंटिंग के क्षेत्र में युवाओं को सही मार्गदर्शन कर उनको स्वयं रोजगार के लिए अनेक कार्य किए हैं और साथ ही Nagpur शहर का नाम रोशन किया है।
इसी कार्य के लिए आज दरेकर का सम्मान किया गया। इस पर सामाजिक कार्यकर्ता दिलीप नरवडिया, रामचंद्र देशमुख, महेश मामिड़वार, निखिल भूते, सुरेंद्र समुद्रे, अजय नाकले सहित आदि ने अभिनंदन किया है। जेसीआई Nagpur मेट्रो की ओर से बंधन जेसीआई वीक में पांचवें दिन पर रक्तदान, चिकित्सा शिविर, स्वास्थ्य जांच, दंत चिकित्सा जांच, आंखों की जांच शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में लोगों ने रक्तदान कर सामाजिक दायित्व निभाया एवं स्वास्थ्य शिविरों का लाभ उठाया। 25 महिलाओं को नए व्यवसाय opportunity, startup India, stand up India की व्यवस्था की गई। अंतर्राष्ट्रीय ट्रेनर जेसी रविंद्र मिसल द्वारा उद्यमिता प्रशिक्षण 150 महिलाओं को दिया गया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में जेडी जेसी दीप गजबिये की मौजूदगी रही। संस्थापक जेएफएमजीवी आनंद शर्मा, भारतीय सलाहकार एचजीएफ उषा नंदेड़कर, अध्यक्ष जेसी लोकेश नंदेड़कर, सचिव जेसी वैशाली वर्मा, उपाध्यक्ष लकीशा कुंदन, निदेशक जेसी स्वाति फलक और जेसी नितली तगड़े, मेट्रॉड जेसी विजय कुमार की उपस्थिति रही। अखिल भारतीय वैश्य एकता परिषद Nagpur वैश्य भवन में एक महत्वपूर्ण बैठक देश की स्थिति पर विचार विमर्श करने पर राष्ट्रीय वरिष्ठ उपाध्यक्ष तथा प्रदेश अध्यक्ष महाराष्ट्र के रामकृष्ण गुप्ता की अगुवाई में संपन्न हुई। अपना मनोगत व्यक्त करते हुए श्री रामकुच गुप्ता ने कहा कि भारत में आंतरिक दंगे तथा धरना प्रदर्शन चालू है। ये भारत के लिए चिंताजनक बात है। इससे भारत के विकास और उत्थान में काफी बाधा पहुंच रही है। चीन, पाकिस्तान तथा तालिबान अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर अन्य देशों को भयभीत करने में जुटे हुए हैं। इसलिए देशवासियों को एकजुट होने की आवश्यकता है। हमें इनसे प्राप्त होने वाली चीज़ों का बहिष्कार करना होगा। इस देश में अन्य पार्टियों की भी विचारधारा विभिन्न विभिन्न है। देश के विकास कार्यों में तथा देश की सुरक्षा में उन्हें एकजुट होकर भारत की अखंडता को कायम रखना होगा। संस्था के उपाध्यक्ष जुगल किशोर गुप्ता तथा राजकुमार गुप्ता ने कहा कि हमें आपसी मतभेद मिटाना होगा। देश के युवाओं ने भी कदम से कदम मिलाकर देश के विकास की मुख्यधारा में सहयोग करे। उन्हें कहा कि सरकार को हर प्रकार की युद्ध सामग्री तथा आधुनिक हथियार प्रचुर मात्रा में रखने होंगे। समाजसेवी व राजनीतिज्ञ हैदर अली दोसानी की महाराष्ट्र राज्य कांग्रेस कमेटी सचिव पद नियुक्ति होने पर करवान अदब मल्टीपर्पज सोसाइटी Nagpur द्वारा एक भव्य सत्कार समारोह एवं मुशायरा का आयोजन अंसार नगर Nagpur में किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता हाजी अलीमुद्दीन अंसारी ने की तथा मंच संचालन सोहेल अंसारी ने किया। कार्यक्रम अतिथि के रूप में इरफान अहमद केबल वाले, हाजी अयूब अंसारी, हबीब अजमेरी कव्वाल, हाजी कयूम अंसारी, हाजी वकील होजियरी, हाफिज अख्तर आलम अशरफी आदि उपस्थित थे। संस्था अध्यक्ष मुख्य अध्यापक इश्तियाक कामिल ने अपने प्रास्ताविक भाषण में सभी अतिथिगणों का परिचय दिया तथा समाज के उत्थान में हैदर अली दोसानी के प्रयत्न और भूमिका पर प्रकाश डाला।
और शॉल व पुष्पगुच्छ देकर उनका सत्कार किया। इस अवसर पर शहर के कई संस्थान एवं बुद्धिजीवियों ने हैदर अली दोसानी का सत्कार किया, जिनमें निदा ए अहले बैत पब्लिकेशन अध्यक्ष हाफिज अख्तर आलम अशरफी, इरफान केबल नेटवर्क के मोहम्मद इरफान, जावेद खान, Nagpur कलाकार संस्थान अध्यक्ष हबीब अजमेरी, कुरैशी जमात के मिजान कुरैशी और अल अंसार संस्था के नियाज अहमद, इमरान फैज़, मदरसा तालीमुल कुरान के संयोजक कारी मुस्लिम, बुनकर समाज संस्थान के हाजी अमीनुर रहमान, इरशाद अहमद, बिलाल अंसारी आदि के नाम मुख्य है।
तो Nagpur की हलचल में आज के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB News. नमस्कार।